हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education. आज हम ये बात करेंगे कि depression पे जो depression के कारण सेक्सुअल परफॉर्मेंस जो है इंसान का, उस पर क्या फ़र्क पड़ता है। क्या sex के ना करने से सेक्सुअल जो लाइफ है उसमें प्रॉब्लम आने से, बहुत लंबी डिस्टेंस के कारण लोगों को depression डेवलप होता है, या depression के कारण लोगों को सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होती हैं? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। बहुत सारे लोग, बहुत सारे पेशेंट इस चीज़ को लेके बहुत कंफ्यूज रहते हैं। सबके अपने मिथ्स हैं और सबके अपने एक्सप्लेनेशन होते हैं, लेकिन कोई क्लियर कट पिक्चर डबल नहीं लोगों को समझ आती है। तो आज हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि एग्जैक्टली इसकी फिजियोलॉजी क्या है। सेक्सुअल रिएक्शन या सेक्सुअल इंटीमेसी ये एक बेसिक रिक्वायरमेंट है और ये एक फिजियोलॉजी है, एक हार्मोनल एक्ट है, ये एक cognitive, ये एक मेंटल, एक ये फिजिकल, एक ये सेक्सुअल एक्सरसाइज है जो दो कपल के बीच में, हस्बैंड वाइफ के बीच में या दो लोगों के बीच में ये एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है चीज़ों को रेगुलेट करने में। आपका जो मेटाबॉलिक प्रक्रिया है, जो आपकी फिजियोलॉजी है बॉडी की, जो आपका हार्मोनल रिएक्शंस है, उन सबको ना केवल ये रेगुलेट करती है बल्कि कोऑर्डिनेशन इस्टेब्लिश करती है विद इन ए बॉडी। तो अब हम इसको समझने की कोशिश करेंगे कि यदि बहुत लंबे समय तक आप सेक्सुअल इंटरकोर्स ना करें, आजकल देखा गया है कि due to the some financial issue, stress, family structure, challenges of life और लाइफ थोड़ी बदल गई है, तो बहुत लंबे समय तक ये डिस्टेंस रिश्तों में आती है और उसके कारण कई बार ये देखा जाता है कि depression डेवलप होता है। तो उसका बेसिक रीज़न ये है कि जो हमारे मेटाबॉलिक हार्मोन्स हैं, लाइक आपका इंसुलिन है या आपका थायरोक्सिन सोडियम है, और आपके जो सेक्सुअल हार्मोन्स हैं लाइक टेस्टोस्टेरोन, एंड्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, ये सब रेगुलेट होते हैं और ये एक दूसरे के सिक्रीशन को प्रभावित करते हैं। देखा ये जाता है कि जो इंसान depression में रहता है, depression के कारण उसके बॉडी के अंदर न्यूरोट्रांसमीटर्स के साथ साथ कुछ बायोकेमिकल चेंज होते हैं और उस बायोकेमिकल चेंज के कारण जैसे स्पेसिफिक डोपामाइन में बहुत बड़ा बदलाव आता है, तो उस बायोकेमिकल और हार्मोनल चेंज के कारण देखा ये जाता है कि बॉडी के जो दूसरे हार्मोन्स होते हैं, जो एंड्रोजन है लाइक टेस्टोस्टेरोन है या प्रोजेस्ट्रॉन है या एस्ट्रोजन है या थायरॉक्सिन सोडियम हार्मोन्स है, इवन द इंसुलिन है, और जो आपका मेटाबॉलिक रेट होता है वो प्रभावित होता है और उसका डायरेक्टली हमारी हेल्थ पे प्रभाव पड़ता है। तो उसके कारण depression पैदा होता है लोगों में। और depression में जब कोई इंसान होता है तो depression के कारण उसके अंदर जो बायोकेमिकल चेंज होते हैं उसके कारण दूसरे भी बदलाव आने शुरू हो जाते हैं। तो देखा जाए तो depression के कारण सेक्सुअल प्रॉब्लम्स आते हैं और सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के कारण लोगों में depression पैदा होता है। तो यदि आप ये चाहते हैं कि आपको इस तरह की कोई कंडीशन डेवलप ना हो या इस तरह की किसी आप कंडीशन में हैं, यदि आप depression में हैं तो आप depression को रिपोर्ट करें, COUNSELING कराएं, TREATMENT लें और आप उसको नेचुरल भी डील करने की कोशिश करें और अपनी जो आपकी सेक्सुअल लाइफ है, जो आपका रिलेशनशिप है, उसको भी नॉर्मलाइज करें, क्योंकि जैसे जैसे वो नॉर्मलाइज होगा फिजियोलॉजिकली, आप मेंटली, फिजिकली, सेक्सुअली, हर बायोकेमिकली हर लेवल पे आप चेंज देखेंगे और वो चेंज आपको depression से भी बाहर आने में मदद करेंगे। अब depression के पीछे क्या फंडामेंटल कॉज होते हैं? depression के पीछे एक स्ट्रेस है, एक फियर है, एक ऑब्सेसिव कंपल्सन है इंसान के अंदर और बहुत सारे नेगेटिव थॉट्स हैं। उसका एक कॉम्बिनेशन है कि हम depression में फंस जाते हैं। एंजाइटी और depression हमारे जीवन का एक हिस्सा है। लोग एंजाइटी को भी बिलोंग करते हैं, लोग depression को भी बिलोंग करते हैं। एंजाइटी मतलब बहुत सारे मल्टीपल थॉट्स के साथ बने रहना, एक प्रेशर के साथ, एक गिल्ट के साथ, एक नेगेटिविटी के साथ बने रहना। depression ऑब्सेसिव होना और नेगेटिविटी को बिलोंग करना, बहुत ज़्यादा सोचना, एक चीज़ के साथ लगे रहना, दैट इज़ a depression. और डिस्टेंस पे जाना, लोगों से बात ना करना, अपने रिश्ते से दूर चले जाना, अपने में विड्रॉल में रहना और अपने ही अंदर खो जाना, ये सब चीज़ें हैं। अब इसको पहले, सबसे पहले इसको अंडरस्टैंड करना है, सेकेंड लेवल पे फिर आपको इसको रिपोर्ट करना है, थर्ड लेवल पे इसको आपको ट्रीट करना है। तो ये एक बहुत बड़ा मसला बनता है। और आजकल ये देखा जा रहा था कि सेक्सुअल परफॉर्मेंस depression के साथ साथ कुछ और दूसरे रीज़न भी है जिसके कारण डायरेक्टली प्रभावित होता है। ओबेसिटी एक रीज़न है, हाई ब्लड प्रेशर एक रीज़न है, डायबिटीज़ एक रीज़न है, <clears throat> एंड्रोजन मीनोपॉज मतलब मीनोपॉज औरतों में होता है और एंड्रोपॉज मेल्स में होता है। तो ये भी एक रीज़न है कि जो शारीरिक हार्मोनल बायोकेमिकल मेटाबॉलिक चेंज पहले जो 45 ईयर के बाद आते थे, अब वो 35 के 30 के बाद आने शुरू हो गए हैं लोगों में due to the life style and the stress problem. तो जो एक एजिंग है वो बहुत अर्ली आ रही है, उसके कारण भी हम अपना जो इंटरेस्ट है sex में वो ड्रॉप कर देते हैं। हमें फैटीग होता है, हमें ब्लड प्रेशर कम होता है, हमें थकान होती है, हमें नेगेटिविटी आती है और एक कंप्लीटली बायोकेमिकल फिजियोलॉजिकल चेंज हमारे अंदर आता है और उसको हम नहीं समझ पाते। तो उसको भी समझने की ज़रूरत है, उसको भी रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है। तो depression के कारण आपका सेक्सुअल परफॉर्मेंस प्रभावित होता है और सेक्सुअल इंटीमेसी में डिस्टेंस के कारण आपको depression भी आता है। तो ये दोनों एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, एक दूसरे के कारण ये दोनों बढ़ सकते हैं। तो आप इन पे ध्यान दें और नॉर्मली इनको चैनलाइज करें, करेक्ट करें, बात करें और पॉजिटिविटी के साथ लाइफ जिएं। Thank you very much and take care yourself.